अगर आपके पास सौमी का कोई साभी टिवाईस है और उसमें MIY10 रान कर रहा है तो अपने एक बात तो नोटिस करा होगा कि अप जब भी कोई थीम अपलाई करते हैं थीम स्टोर से तो उसका नोटिफिकेशन बार चेंज नहीं होता जिए हां दोस्तों थर्ड पार्टी थीम करने को नोटिफिकेशन बार चेंज हो जाता है लेकिन वह आटमेटिक डिफॉल्ट पे आ जाता है लेकिन ओफिसियल थीम स्टोर पे कोई भी थीम अपलाई करने पे उसका नोटिफिकेशन बार चेंज नहीं होता तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमको बताएंगे कि जो विदा थीम के ऑफिसयल थीम स्टोर से थीम स्टिम डाउनलोड करकर के आप अपनी नोटिफिकेशन बार को कई से चेंज कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो चैनल को शुरू कर है तो चानल को स्ब्सक्राइब कर लिजएगा तो चलि यह वीडियो को शुरू कड़ते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने एक theme apply कर दिया है तो मैंने कौन सा theme apply किया है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा और दोस्तों यह कोई third party theme नहीं है यह official theme store से theme डाउनलोड किया है हमने और देख सकते हैं इसका notification बार भी change हो चुका है आप देख सकते हैं कितना खुबसर color में है light red color में बहुत ही खुर्ज़त लग रहा है और दोस्तों अगर बात करें इसके contact list की तो contact list भी हमारा red color का है जो बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों अगर बात करें messaging app की तो play store का icon भी change हो चुका है दोस्तों open करने के बाद हमें red color का play store मिल जाते है जो की बहुत ही खुब सा changes किया गया दोस्तों notification बाद तो आपको मैंने पहले ही दिखा दिया और setting में अगर आपको ले जाए तो अहां भी देखते हैं क्या changes है तो दोस्तों यह देखी हम आपको setting मिले जाते हैं और setting मिले जाने को अब देख सकते हैं कि हमारा जो पूरा का पूरा look है वो change हो चुका है एकदम से तो दोस्तों अब यह कौन से theme है मैं आपको बता देता हूँ तो दोस्तों इस theme की link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा तो चलिए मैं आपको टाइप कर लेता हूँ gradient और gradient टाइप करने कवाद सर्च कर लेता है सर्च करने कवाद दोस्तों आपके सब्सक्राइब करना है और download करके apply कर देना है तो apply करने के वाद दोस्तों आपको मैंन interesting theme लेकर आता रहूंगा